सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और नए वीडियो की अपडेट तुरंत पाने के लिए दबाइए बेल आइकन। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Support और Resistance के विषय में। Support और Resistance Technical Analysis के लिए उपयोग में आने वाले महत्वपूर्ण की लेवल्स हैं। दोस्तों, Support और Resistance यह ऐसे की लेवल्स हैं जिनके विषय में हर ट्रेडर और निवेशक को जानकारी होना बहुत ही जरूरी है, जिसकी मदद से हम बाजार का झुकाव पहचान कर हम ट्रेडिंग कर सकते हैं। Support और Resistance मुख्य रूप से बाजार में आने वाली सप्लाई और डिमांड पर आधारित टेक्निकल हैं। जब बाजार में माल की सप्लाई ज़्यादा होती है तब शेयर या कमोडिटी की कीमत घट जाती है, तब मंदी का माहौल तैयार होता है। इसके विपरीत जब बाजार में माल की डिमांड ज़्यादा होती है तब शेयर या कमोडिटी की कीमत बढ़ जाती है, तब तेजी का माहौल तैयार होता है। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए अब हम Support और Resistance को विस्तार से समझते हैं। दोस्तों, Support और Resistance दो प्रकार के होते हैं, horizontal support और Resistance और trending support और Resistance. पहले हम horizontal support और Resistance को समझते हैं। पहले हम समझेंगे horizontal support को। दोस्तों, चार्ट में हम देखते हैं कि प्राइस नीचे जाते हुए किसी एक लेवल पर आकर रुक जाता है और वहां पर Support लेकर वापस से ऊपर जाने लगता है। इस पहले Support को माइनर Support कहते हैं। इसके कुछ समय बाद प्राइस वापस से लौटकर आता है और उसी लेवल पर या उसके आसपास फिर से Support बनाता है और फिर से घूमकर ऊपर चला जाता है। इस दूसरे Support को स्ट्रॉन्ग Support कहते हैं। इसके बाद अगर तीसरी बार प्राइस फिर से घूमकर उसी लेवल पर आकर Support बनाता है तो इसे हम मेजर Support कहते हैं। यह तीसरा Support बहुत ही ज़्यादा मजबूत होता है। दोस्तों, यहाँ पर ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि एक साथ तीन Support ही बन सकते हैं, कभी-कभी तीन से ज़्यादा Support भी एक साथ बन सकते हैं। यहाँ पर प्राइस हमें यह संकेत दे रहा है कि बाजार में सप्लाई की तुलना में डिमांड अधिक है, इसलिए प्राइस Support के नीचे जाने में लगातार नाकाम हो रहा है। यह तेजी की निशानी है। अब हम समझते हैं horizontal Resistance को। दोस्तों, चार्ट में हम देखते हैं कि प्राइस ऊपर जाते हुए किसी एक लेवल पर जाकर रुक जाता है और वहां पर Resistance लेकर वापस नीचे की ओर आने लगता है। इस पहले Resistance को माइनर Resistance कहते हैं। इसके कुछ समय बाद प्राइस वापस से लौटकर आता है और उसी लेवल पर या उसके आसपास फिर से Resistance बनाता है और फिर से घूमकर नीचे चला जाता है।
इस दूसरे Resistance को स्ट्रॉन्ग Resistance कहते हैं। इसके बाद अगर तीसरी बार प्राइस फिर से घूमकर उसी लेवल पर आकर Resistance बनाता है तो इसे हम मेजर Resistance कहते हैं। यह तीसरा Resistance बहुत ही ज़्यादा मजबूत होता है। दोस्तों, यहाँ पर ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि एक साथ तीन Resistance ही बने, कभी-कभी तीन से ज़्यादा Resistance भी एक साथ बन सकते हैं। यहाँ पर प्राइस हमें यह संकेत दे रहा है कि बाजार में डिमांड की तुलना में सप्लाई अधिक है, इसलिए प्राइस Resistance के ऊपर जाने में लगातार नाकाम हो रहा है। यह मंदी की निशानी है। दोस्तों, जब आप horizontal support और Resistance को चार्ट में देखते हैं तब आपको एक बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि जब चार्ट में Support और Resistance बनते हैं तब दो Support के बीच में कम से कम सात या आठ कैंडल की गैप होना चाहिए। इसी प्रकार दो Resistance के बीच में भी कम से कम सात या आठ कैंडल की गैप होना चाहिए। और अगर दो Support या Resistance के बीच में सात या आठ कैंडल की गैप नहीं है तो हम उसे दो अलग-अलग Support और Resistance नहीं कह सकते हैं। या कुछ कैंडल्स लगातार एक लेवल्स पर Support या Resistance बनाती हैं तो भी हम उसे Support और Resistance नहीं कह सकते हैं। Support और Resistance के बीच में क्लियर सात या आठ कैंडल की गैप कम से कम होना ही चाहिए। तो दोस्तों चलिए अब हम trending support और Resistance को समझ लेते हैं। पहले हम समझते हैं trending support को। दोस्तों चार्ट में हम देखते हैं कि बाजार अप ट्रेंड में चलना शुरू हुआ है और अप ट्रेंड में चलते चलते चार्ट में पहला Support बनता है और उसके बाद बाजार ऊपर चला जाता है। इसके बाद चार्ट में दूसरा Support बनता है, लेकिन यह Support पहले Support की तुलना में ऊपर की ओर होता है। अब जबकि दो Support तैयार हो चुके हैं तो अगर आप पहले और दूसरे Support के लो को टच करते हुए एक ट्रेंड लाइन खींचेंगे तो जब भी तीसरा Support बनेगा वह इस ट्रेंड लाइन को टच करेगा। इसकी संभावना बहुत ही मजबूत होती है। यह बुलिश कंटिन्यूएशन का संकेत है। अब हम समझते हैं trending Resistance को। दोस्तों चार्ट में हम देखते हैं कि बाजार डाउन ट्रेंड में चलना शुरू हुआ है और डाउन ट्रेंड में चलते चलते चार्ट में पहला Resistance बनता है और उसके बाद बाजार नीचे की ओर चला जाता है। इसके बाद चार्ट में दूसरा Resistance बनता है, लेकिन यह Resistance पहले Resistance की तुलना में नीचे की ओर होता है। अब जबकि दो Resistance बन चुके हैं तो अगर आप पहले और दूसरे Resistance के हाई को टच करते हुए एक ट्रेंड लाइन खींचेंगे तो जब भी तीसरा Resistance बनेगा वह इस ट्रेंड लाइन को टच करेगा। इसकी संभावना बहुत ही मजबूत होती है। यह बेरिश कंटिन्यूएशन का संकेत है। तो चलिए अब हम समझते हैं Support Becomes Resistance और Resistance बिकम Support को। पहले हम समझते हैं Support Becomes Resistance को। दोस्तों चार्ट में हम देखते हैं प्राइस एक Support बनाता है और इसके बाद प्राइस उस Support को तोड़कर नीचे चला जाता है और उसके बाद ठीक उसी लेवल पर Resistance बनाता है जहां पर Support बनाया था। मतलब कि यहाँ पर Support बन गया है Resistance. इस फॉर्मेशन के बनने के बाद हमें बाजार में बिकवाली करने का संकेत मिलता है। यह मजबूत मंदी का संकेत है। अब हम समझते हैं Resistance बिकम Support. दोस्तों, चार्ट में हम देखते हैं प्राइस एक Resistance बनाता है, इसके बाद प्राइस उस Resistance को तोड़कर ऊपर चला जाता है और उसके बाद ठीक उसी लेवल पर Support बनाता है जहां पर Resistance बनाया था। मतलब कि यहां पर Resistance बन गया है Support. इस फॉर्मेशन के बनने के बाद हमें बाजार में खरीदी करने का संकेत मिलता है। यह मजबूत तेजी का संकेत है। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं Support और Resistance के ब्रेकआउट्स को। पहले हम horizontal support और Resistance के breakout को समझ लेते हैं। दोस्तों, चार्ट में जब horizontal support बनता है तो चाहे वो एक साथ एक हो, दो हो या फिर तीन या फिर उससे ज्यादा हो, जब प्राइस horizontal support लाइन के नीचे जाकर क्लोजिंग दे दे तो इसे हम horizontal support का breakout कहते हैं। इसके बाद बाजार में मंदी की शुरुआत होती है। इसके विपरीत चार्ट में जब horizontal resistance बनता है तो चाहे वो एक साथ एक हो, दो हो या फिर तीन हो या फिर उससे ज्यादा हो, जब प्राइस horizontal resistance लाइन के ऊपर जाकर क्लोजिंग दे दे तो इसे हम horizontal resistance का breakout कहते हैं। इसके बाद बाजार में तेजी की शुरुआत होती है। अब हम trending support और Resistance के breakout को समझ लेते हैं। दोस्तों, चार्ट में जब trending support बनता है, इसके बाद जब तीसरा trending support ट्रेंड लाइन के नीचे क्लोजिंग दे दे तो इसे हम trending support का breakout कहते हैं। इसके बाद बाजार में मंदी की शुरुआत होती है। इसके विपरीत जब चार्ट में trending resistance बनता है, इसके बाद जब तीसरा trending resistance ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोजिंग दे दे तो इसे हम trending resistance का breakout कहते हैं। इसके बाद बाजार में तेजी की शुरुआत होती है। दोस्तों, Support और Resistance के साथ टाइम फ्रेम का कोई महत्व नहीं है, क्योंकि यह हर एक टाइम फ्रेम में बनते हैं और हर टाइम फ्रेम में काम करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि Support और Resistance के साथ हम खरीदी और बिकवाली कैसे कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको यह बता दूं कि अगर आपने अभी तक रिस्क रिवार्ड रेशियो और स्टॉप लॉस थ्योरी का वीडियो नहीं देखा है तो आप इन दोनों वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि Support और Resistance के साथ खरीदी और बिकवाली करने में रिस्क रिवार्ड रेशियो और स्टॉप लॉस थ्योरी का महत्वपूर्ण उपयोग है। इन दोनों वीडियो की लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, आप वहां जाकर यह दोनों वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम समझते हैं कि trending support और Resistance के साथ हम खरीदी और बिकवाली कैसे कर सकते हैं। तो पहले हम समझते हैं कि trending support के साथ हम खरीदी कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको चार्ट में trending support दिखाई दे रहा है तो आपको इसमें खरीदी करने के लिए यह देखना है कि जब चार्ट में जिस कैंडल में तीसरा trending support बने तो उसके बाद वाली कैंडल में आपको खरीदी करना है और खरीदी करने के तुरंत बाद जिस कैंडल में तीसरा Support बन रहा है उसी कैंडल के लो के नीचे का।
स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच ट्रेड लेने से पहले आपको एक और बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि आपके खरीदी करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस है वो रिस्क रिवार्ड रेशो के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार ही होना चाहिए, तभी आपको ट्रेड लेना है। अगर डिफरेंस दो प्रतिशत के नियम के अनुसार नहीं है तो आपको यह ट्रेड नहीं लेना है। ट्रेड लेने के बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। इसके बाद आपको प्रॉफिट बुक करने के लिए आपको यह देखना है कि या तो आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो जाए तो आप उसे अपना प्रॉफिट बुक समझे, या फिर चार्ट में जब कोई नेगेटिव सिग्नल बन जाए तो आपको तुरंत प्रॉफिट बुक करना है। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप trending support के साथ खरीदी कर सकते हैं। तो चलिए अब हम समझते हैं कि trending Resistance के साथ हम बिकवाली कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको चार्ट में trending Resistance दिखाई दे रहा है तो आपको इसमें बिकवाली करने के लिए यह देखना है कि जब चार्ट में जिस कैंडल में तीसरा trending Resistance बने तो उसके बाद वाली कैंडल में आपको बिकवाली करना है, और बिकवाली करने के तुरंत बाद जिस कैंडल में तीसरा Resistance बना है उसी कैंडल के हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच ट्रेड लेने से पहले आपको एक और बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि आपके बिकवाली करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस है वो रिस्क रिवार्ड रेशो के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार ही होना चाहिए, तभी आपको यह ट्रेड लेना है। अगर डिफरेंस दो प्रतिशत के नियम के अनुसार नहीं है तो आपको यह ट्रेड नहीं लेना है। ट्रेड लेने के बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। इसके बाद आपको इसमें प्रॉफिट बुक करने के लिए यह देखना है कि या तो आपका ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो जाए तो आप उसे अपना प्रॉफिट बुक समझे, या फिर चार्ट में जब तक कोई नेगेटिव सिग्नल न बन जाए तब तक आपको प्रॉफिट बुक नहीं करना है। जब आपको कोई नेगेटिव सिग्नल दिख जाए उसके बाद आपको तुरंत प्रॉफिट बुक करना है। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप trending Resistance के साथ बिकवाली कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं horizontal support और Resistance को। सबसे पहले हम समझते हैं कि horizontal support के साथ हम खरीदी कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चार्ट में horizontal support देख रहे हैं तो आपको इसमें खरीदी करने के लिए यह देखना है कि जिस कैंडल में तीसरा horizontal support बने उसके बाद वाली कैंडल में हमें खरीदी करना है, और खरीदी करने के तुरंत बाद जिस कैंडल में तीसरा horizontal support बन रहा है उसके लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। इसके बाद risk reward ratio, trailing stop loss और प्रॉफिट बुकिंग आपको trending support के हिसाब से ही करना है। तो इस प्रकार से हम horizontal support के साथ खरीदी कर सकते हैं। अब हम समझते हैं कि horizontal Resistance के साथ हम बिकवाली कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चार्ट में horizontal Resistance देख रहे हैं तो आपको इसमें बिकवाली करने के लिए यह देखना है कि जिस कैंडल में तीसरा horizontal Resistance बन रहा है उसके बाद वाली कैंडल में हमें बिकवाली करना है, और बिकवाली करने के तुरंत बाद जिस कैंडल में horizontal Resistance बन रहा है उसके हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है। इसके बाद risk reward ratio, trailing stop loss और प्रॉफिट बुकिंग आपको trending Resistance के हिसाब से ही करना है। तो इस प्रकार से हम horizontal Resistance के साथ बिकवाली कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि trending support और Resistance के breakout के साथ हम खरीदी और बिकवाली कैसे कर सकते हैं। पहले हम समझते हैं कि trending support के breakout के साथ हम बिकवाली कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चार्ट में trending support का breakout देख रहे हैं तो आपको इसमें बिकवाली करने के लिए यह देखना है कि जिस कैंडल में trending support का breakout हो रहा है उसके बाद वाली कैंडल में हमें बिकवाली करना है और बिकवाली करने के तुरंत बाद जिस कैंडल में trending support का breakout हो रहा है उसी कैंडल के हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है। इसके बाद risk reward ratio, trailing stop loss और प्रॉफिट बुकिंग आपको trending Resistance के हिसाब से ही करना है। तो इस प्रकार से हम trending support के साथ बिकवाली कर सकते हैं। अब हम समझते हैं कि trending Resistance के breakout के साथ हम खरीदी कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चार्ट में trending Resistance का breakout देख रहे हैं तो आपको इसमें खरीदी करने के लिए यह देखना है कि जिस कैंडल में trending Resistance का breakout हो रहा है उसके बाद वाली कैंडल में हमें खरीदी करना है और खरीदी करने के तुरंत बाद जिस कैंडल में trending Resistance का breakout हो रहा है उसी कैंडल के लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। इसके बाद risk reward ratio, trailing stop loss और प्रॉफिट बुकिंग आपको trending support के हिसाब से ही करना है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम trending Resistance के साथ खरीदी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि horizontal support और Resistance के breakout के साथ हम खरीदी और बिकवाली कैसे कर सकते हैं। पहले हम समझते हैं कि horizontal support के breakout के साथ हम बिकवाली कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चार्ट में horizontal support का breakout देख रहे हैं तो आपको इसमें बिकवाली करने के लिए यह देखना है कि जिस कैंडल में horizontal support का breakout हो रहा है उसके बाद वाली कैंडल में हमें बिकवाली करना है और बिकवाली करने के तुरंत बाद जिस कैंडल में horizontal support का breakout हो रहा है उसी कैंडल के हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है। इसके बाद risk reward ratio, trailing stop loss और प्रॉफिट बुकिंग आपको trending Resistance के हिसाब से ही करना है। तो इस प्रकार से हम horizontal support के साथ बिकवाली कर सकते हैं। अब हम समझते हैं कि horizontal Resistance के breakout के साथ हम खरीदी कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चार्ट में horizontal Resistance का breakout देख रहे हैं तो आपको इसमें खरीदी करने के लिए यह देखना है कि जिस कैंडल में horizontal Resistance का breakout हो रहा है उसके बाद वाली कैंडल में हमें खरीदी करना है और खरीदी करने के तुरंत बाद जिस कैंडल में horizontal Resistance का breakout हो रहा है उसी कैंडल के लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। इसके बाद risk reward ratio, trailing stop loss और प्रॉफिट बुकिंग आपको trending support के हिसाब से ही करना है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम horizontal Resistance के साथ खरीदी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि Resistance Becomes Support और Support Becomes Resistance के साथ हम खरीदी और बिकवाली कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले हम समझते हैं कि Resistance बिकम Support के साथ हम खरीदी कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, चार्ट में हम देखते हैं कि हमें Resistance बिकम Support का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है। अब हमें इसमें खरीदी करने के लिए यह देखना है कि जिस कैंडल में Support बन रहा है उसके बाद वाली कैंडल में हमें खरीदी करना है और स्टॉप लॉस लगाने के लिए हमें यह देखना है कि जिस कैंडल में Support बन रहा है उसी कैंडल के लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। इसके बाद risk reward ratio, trailing stop loss और प्रॉफिट बुकिंग आपको trending support के हिसाब से ही करना है। तो इस प्रकार से हम Resistance बिकम Support के फॉर्मेशन के साथ खरीदी कर सकते हैं। अब हम समझते हैं कि Support बिकम Resistance के साथ हम बिकवाली कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, चार्ट में हम देखते हैं कि हमें Support बिकम Resistance का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है। अब हमें इसमें बिकवाली करने के लिए यह देखना है कि जिस कैंडल में Resistance बन रहा है उसके बाद वाली कैंडल में हमें बिकवाली करना है और स्टॉप लॉस लगाने के लिए हमें यह देखना है कि जिस कैंडल का Resistance बन रहा है उसी कैंडल के हाई के ऊपर का स्टॉप लॉस लगाना है। इसके बाद risk reward ratio, trailing stop loss और प्रॉफिट बुकिंग आपको trending Resistance के हिसाब से ही करना है। तो इस प्रकार से हम Support बिकम Resistance के फॉर्मेशन के साथ बिकवाली कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, Support और Resistance को अब हम चार्ट में समझ लेते हैं। सबसे पहले आप अपने चार्टिंग सॉफ्टवेयर में जाइए और चार्ट को खोल लीजिए। दोस्तों, Support और Resistance के साथ टाइम फ्रेम का कोई इतना ज़्यादा महत्व नहीं है, जैसा कि हम पहले ही समझ चुके हैं। यह हर एक टाइम फ्रेम में काम करता है बहुत ही अच्छी तरह से। तो हम यहाँ पर कोई भी टाइम फ्रेम सिलेक्ट कर लेते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर पाँच मिनट की टाइम फ्रेम सिलेक्ट कर रखी है। तो सबसे पहले हम एक उदाहरण लेते हैं trending support का। तो मैं यहाँ पर चार्ट में एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ। जैसा कि आप चार्ट में देख सकते हैं, मैंने दो Support को लेकर एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है और इसी ट्रेंड लाइन पर तीसरा Support टच हो रहा है। अब हमें इसमें खरीदी करने के लिए यह देखना है कि जो कैंडल तीसरा Support बना रही है उसके बाद वाली कैंडल में हमें खरीदी करना है। मतलब कि यहाँ पर ये वाली कैंडल तीसरा Support बना रही है, मतलब कि हमें इस कैंडल में खरीदारी करना है। और खरीदारी करने के तुरंत बाद जिस कैंडल में तीसरा Support बन रहा है उस कैंडल के लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। मतलब कि हमें इस कैंडल के लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच आपको रिस्क रिवार्ड रेशो के दो प्रतिशत के नियम का भी ध्यान रखना है। मतलब कि आपके खरीदी करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस है वो रिस्क रिवार्ड रेशो के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार ही होना चाहिए। इसके बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। अब प्रॉफिट बुक करने के लिए आपको यह देखना है कि जब चार्ट में कोई नेगेटिव सिग्नल बन जाए तो उसके बाद आपको तुरंत प्रॉफिट बुक करना है। तो आप यहाँ पर देखिए कि आपको एक शूटिंग स्टार नजर आ रहा है, तो यह हमारे लिए एक नेगेटिव सिग्नल है जो कि हमें कंफर्मेशन भी दे रहा है कि अब यहाँ से मंदी का ट्रेंड शुरू होने वाला है। तो हमें इस वाली कैंडल में प्रॉफिट बुक करना है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम trending support के साथ खरीदारी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम एक और उदाहरण देखते हैं कि trending Resistance के breakout के साथ हम खरीदारी कैसे कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर दो Resistance को मिलाकर एक ट्रेंड लाइन खींच लेता हूँ। तो हमारा पहला Resistance हो गया ये वाला और दूसरा Resistance हो गया ये वाला। अब हमें इसमें खरीदारी करने के लिए यह देखना है कि जब कोई कैंडल trending Resistance कैंडल को breakout कर दे, उसके बाद वाली कैंडल में हमें खरीदारी करना है। तो आप यहाँ पर देखिए कि इस वाली कैंडल ने ट्रेंड लाइन को breakout किया है, लेकिन इसके बाद वाली कैंडल फिर से ट्रेंड लाइन के नीचे आ गई है। तो इसका मतलब ये है कि ये हमारे टेक्निकल का एक फेल्यूर है। अब आप इसके कुछ समय बाद देखेंगे कि एक और कैंडल ने ट्रेंड लाइन के ऊपर क्लोजिंग दी है, तो हमें इसके बाद वाली कैंडल यानी कि इस कैंडल में खरीदारी करना है। और खरीदारी करने के तुरंत बाद जिस कैंडल ने ट्रेंड लाइन को breakout किया है उसके लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है, मतलब कि इस वाली कैंडल के लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच आपको रिस्क रिवार्ड रेशो के दो प्रतिशत के नियम का भी ध्यान रखना है, मतलब कि आपके खरीदारी करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस है वो रिस्क रिवार्ड रेशो के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार ही होना चाहिए। इसके बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी उपयोग करना है। अब हमें इसमें प्रॉफिट बुकिंग के लिए यह देखना है कि या तो कोई नेगेटिव सिग्नल बन जाए या फिर हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो जाए। तो आप यहाँ पर देखिए कि इस वाली कैंडल में हमारा ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हिट हो रहा है। इसका मतलब ये है कि हमारा प्रॉफिट बुक इस वाली कैंडल में हो चुका है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम trending Resistance के breakout के साथ खरीदारी कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी Support और Resistance के विषय में संपूर्ण जानकारी। उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। गुड बाय, धन्यवाद।